Hey everyone, welcome back to mini garden. कैसे फ्रेंड्स आप सब लोग? आई होप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। तो फ्रेंड्स आज हम बात करते हैं beginners के बारे में, जो हाल ही में जो गार्डनिंग करना स्टार्ट कर रहे हैं, तो उनके लिए मैं आज वीडियो बना रही हूँ। तो फ्रेंड्स जो भी आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना और लाइक शेयर कमेंट ज़रूर से करना, प्लीज़ मत भूलना, और मेरी वीडियो स्किप करके मत देखना। तो फ्रेंड्स आज मैं बात कर रही हूँ beginners जो जो नए नए आजकल गार्डनिंग कर रहे हैं, जिनको गार्डन के बारे में इतना नहीं पता कि कौन से प्लांट्स आउटडोर है इंडोर है। जैसे कि आजकल बिजी लाइफ हो ही गई है, सभी की भाग दौड़ की ज़िंदगी होगी, सब सुबह से उठ जाते हैं, कहीं <laughs> ऑफिस जाते हैं, मतलब हर मतलब बिजी लाइफ हो चुकी है। तो उस बिजी लाइफ में भी लोग गार्डनिंग करने का बहुत शौक़ रखते हैं। तो जैसे कि मैं कुछ ऐसे ही प्लांट्स के बारे में आज बात शेयर करूँगी, जो कि सुबह हम जैसे कि हम प्लांट्स वगैरह लगाते हैं, कभी हम पानी डालना भूल जाते हैं, कभी उनकी केयर करना भूल जाते हैं, तो उन्हीं लोगों के लिए मैं आज एक वीडियो लाई हूँ। तो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं कुछ ऐसे प्लांट्स के बारे में जो कि हम बहुत ईजिली ग्रो कर सकते हैं। नर्सरी से वही परचेस कीजिए जिसके आप ज़्यादा इसकी केयर की भी ज़रूरत नहीं होगी और प्लांट आपका हेल्दी रहेगा और मरेगा भी नहीं। तो फ्रेंड्स सबसे हम बात करते हैं ऐसे indoor plants के बारे में जो इंडोर भी रख सकते हो और आप आउटडोर भी रख सकते हो। तो मैं सबसे पहले बात करती हूँ, ये फ्रेंड गोल्डन जूनिपर है, जो कि बहुत अच्छा प्लांट है और ग्रीनी है, बहुत ही अच्छा लगता है। आप इससे नर्सरी से ला सकते हो, तो ये आपको हंड्रेड रुपीज़ में इजीली मिल जाएगा और इसको ज़्यादा केयर की भी ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। आप इसको साइज़ के अकॉर्डिंग आपको नर्सरी मिल सकता है, हंड्रेड की रेंज से और वन फिफ्टी की रेंज से आपको इजीली मिल जाएगा। आप इससे इसकी ज़्यादा केयर की भी ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। आप इसमें वीक में एक बार आप खाद देख सकते हो, फिर उसके बाद अगर टाइम नहीं मिला तो कोई बात नहीं, तभी ये आपका पौधा कभी नहीं मरेगा। बस इसको वीक एक बार पानी अच्छे से दे दोगे तो आपको एक हफ्ते में बस इसकी आप मिट्टी ज़रा चेक करके देना, अगर मिट्टी ड्राई हो तब आप इसमें पानी दे सकते हो, नहीं तो कोई बात नहीं, पौधा नहीं मरेगा। तो इसको बस इसको एक बार हफ्ते में एक बार आप निलाई कर सकते हो और इसमें आप खाद कोई सी भी आप जो बनाते हो आप वो दे देना। तो फ्रेंड्स ये पौधा भी नहीं मरने वाला, तो ये आप आउटडोर रख सकते हो। आप इंडोर भी रखोगे तब भी चलेगा, आप आउटडोर भी रखेगा तो ये उसको कुछ नहीं होगा। तो ये प्लांट्स बहुत अच्छा है। और सेकंड नंबर पे हम बात करते हैं फ्रेंड, इसको अम्ब्रेला प्लांट भी बोलते हैं और सफलेरा भी बोलते हैं, इसके दो नाम है। अम्ब्रेला प्लांट इसलिए बोलते हैं कि इनकी लीव्स देखिए बिल्कुल जैसे छतरी होती है ना, सेम ऐसी रहती है। और ये कई वैरायटी में भी आती है। ये देखिए, ये है मेरा वेरीगेटेड येलो है, इसमें शेड बहुत प्यारे हैं। ये देखिए, ये बहुत ही सुंदर लगता है और इसको इसका नाम सफलेरा भी जैसे मैंने बताया। और फ्रेंड्स ये ग्रीन कलर में भी है, देखिए इस और ये है डबल शेड में, इसमें ग्रीन भी है और येलो शेड भी दे रखा। तो फ्रेंड्स इसको आप कटिंग से भी लगा सकते हो तो कटिंग से ईजिली लग जाएगा आपका ये। और ये जैसे ये मेरा प्लांट है कि ये और ये ग्रीन वाला, ये इसको मैंने दोनों को ही मैंने कटिंग से ही ग्रो कर रखा था। तो ये मेरा प्लांट है फ्रेंड जो कटिंग से ग्रो किया था, ये मेरा पूरा चार साल का हो गया है। और ये है फ्रेंड्स मेरे दो साल का, इसको दो साल हो गए। इसको देखो पाँच इंच के पॉट में मैंने लगा रखा है, इसकी रूट्स बहुत अच्छी हो रखी है। इसको मैंने ना सोचा था बॉन्साई बनाऊँ, पर मैंने रिस्क नहीं लिया, कहीं ये पौधा ही ना <laughs> मर जाए, तो मैंने इसको ऐसे छोड़ दिया। तो ये बहुत ही प्यारा लगता है। ये फ्रेंड्स आप इंडोर आउटडोर दोनों जगह रख सकते हो, और आउटडोर तो ये अच्छा चल रहा है, जैसे मैंने ये बाहर ही रखा है ये प्लांट्स अपने पोर्च में जहाँ तेज़ धूप आती है, तो मैंने वहीं रखा है। और शाम इवनिंग के टाइम पे तो ये अच्छे से शाम हो जाती है जब इस टाइम इसकी धूप नहीं लगती, वैसे इसको धूप लगती है। और ये फ्रेंड है मेरी नर्सरी से लाई थी, ये मेरे को सेवेंटी रुपीज़ में पड़ा था। तो इसकी भी ग्रोथ बहुत अच्छी हो रही है। ये भी मेरा प्लांट काफ़ी पुराना है, कम से कम तीन साल का है फ्रेंड्स, ये सबसे पुराना है। इसको मैंने कटिंग से ग्रो किया था जो कि बुशी हो चुका है, ये देखिए। तो फ्रेंड्स आप इसको सेकंड नंबर पे सफलेरा ज़रूर से लगाइए, इसकी भी केयर करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। इसमें पानी भी आप वीक में एक बार दे सकते हो, अगर मिट्टी ड्राई हो तभी देना, और फर्टिलाइज़र वगैरह आप पंद्रह दिन में दे सकते हो कोई सा भी। तो फ्रेंड्स इसको आप ज़रूर से लगाना। और थर्ड नंबर पर बात करते हैं सिंगोनियम। सिंगोनियम बहुत अच्छा प्लांट है फ्रेंड्स, इसको आप पानी में भी ग्रो कर सकते हो और इसको मिट्टी में भी लगा सकते हो। ये बहुत प्यारा, इसकी लीव से ही बहुत सुंदर लगती है, कई वैरायटी में भी आती है, तो आप इसे भी लगाइए। ये भी ज़्यादा कम केयर का ही प्लांट है फ्रेंड, आप इसको ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसकी आप कटिंग से भी लगाओगे हो जाएगा, और नर्सरी में फिफ्टी रुपीज़ से मिल जाएगा। और इसमें पिंक कलर में कई शेडेड आते हैं, पिंक पिंक में आते हैं और कई कलर में भी आते हैं। तो मुझे मेरे पास पिंक है और लाइट पिंक और डार्क पिंक भी है, बहुत ही प्यारा लगता है। तो आप इसे भी आप इसको गार्डन से लेकर गार्डन में लगा सकते हो। तो नर्सरी से आप इसको आप ज़रूर से परचेस किए, बहुत ही प्यारा प्लांट है। फोर्थ नंबर पे फ्रेंड है ये सॉन्ग ऑफ इंडिया, आप इसे कटिंग से ग्रो कर सकते हो। ये भी एक outdoor प्लांट है, आप इंडोर भी रखिए तब भी ये अच्छे से चलेगा, अगर आप आउटडोर भी रखते हो तब भी आप इसका पौधा आपका नहीं मरेगा। तो आप इसे अच्छे इसको भी लगा सकते हो। ये भी बहुत कम केयर वाला मेंटेनेंस वाला प्लांट है फ्रेंड्स, आपको इसकी केयर करने की इतनी ज़रूरत नहीं है। एक बार आपने लगा दिया तो ये प्लांट जल्दी से आपके गार्डन से नहीं मरेगा, बहुत ही प्यारा लगता है। तो आप इसे भी अपने गार्डन में ऐड करिए, जो भी नए beginners है आप इसको भी ज़रूर से लगाओ। फिफ्थ नंबर पे फ्रेंड्स ये है बेबी कॉर्न की, बहुत ही प्यारा प्लांट है। ये देखिए, इसको भी मैंने आउटडोर ही रखा है, ये देखिए आउटडोर रखा है मैंने, तो ये अच्छा हो रहा है। ये भी इसकी लीफ देखिए बहुत ही प्यारी लगती है, जैसे मक्की के मक्की का पेड़ पौधा होता है उसकी लीव्स होती है, इसलिए इसको बेबी कॉर्न प्लांट कहते हैं। ये भी लो मेंटेनेंस प्लांट है, आप इसे भी ग्रो करिए। इसको नर्सरी से आप इसको एट्टी रुपीज़ में, इसे एट्टी रुपीज़ में लाई थी, आपको नर्सरी से बहुत इजीली मिल जाएगा, तो आप इसे भी लगा सकते हो। ये भी लो मेंटेनेंस प्लांट है, आप इसे भी अपने गार्डन में ऐड करिए।
और ये है फ्रेंड मोर पंखी, आप इसे भी लगाइए। मोर पंखी तो बहुत तो वैसे भी आप ये तो आउटडोर ही रहता है, आप इंडोर भी रखोगे तब भी अच्छा लगेगा, आउटडोर रखोगे तभी ये नहीं मरेगा आपका प्लांट। आप इसे की मिट्टी इसकी चेक करके पानी जब दोगे तो इसकी मिट्टी चेक करके दीजिए और इसको आप आउटडोर रख सकते हो, जो कि ये पौधा ख़राब होने वालों में से नहीं है। आप इसे भी ऐड करिए, जो मैंने देखिए बाल्टी में, एक बाल्टी में लगा रखा है और एक पॉट में, जो कि मैंने कटिंग से लगाया है। ये मैंने नर्सरी से लाई थी, सेवेंटी रुपीज़ में, छोटा था तो काफ़ी बहुत पुराना प्लांट है, ये भी बहुत अच्छा हो गया, तो आप इसे भी ऐड करिए, आप इसे भी लगा सकते हो। और ये है फ्रेंड्स मेरा लास्ट प्लांट जो आपको मैं बता रही हूँ, ये है रबड़ प्लांट। ये भी बहुत प्यारा प्लांट है फ्रेंड्स, ये भी बहुत आपको इजीली नर्सरी में हंड्रेड रुपीज़ से मिलेगा और आप इसे भी लगा सकते हो। ये भी एक लो मेंटेनेंस प्लांट है और ये शो पीस ही प्लांट है। आप इसे आउटडोर भी रख से रख सकते हो और इंडोर भी। तो ये फ़िलहाल तो मेरी सीढ़ी पे मैंने रखा है, वहाँ पर धूप आती है तो ये पौधा वैसे का वैसे। इस पर थोड़ा सा ये थोड़ा वाइट वाइट दिख रहा है आपको, ये थोड़ा पेंट के डस्ट वगैरह लग गए हैं, जिससे मेरा प्लांट मैंने सोचा ये मर जाएगा पर मरा नहीं, तो ये बहुत अच्छा है। तो ये ब्लैक प्रिंस है, तो आप इसे भी लगाइए, तो आपके प्लांट्स में इसको अपनी नर्सरी में आपको इजीली मिल जाएगा। अपने गार्डन में ऐड करिए इसे भी, जो ये लो मेंटेनेंस प्लांट है। तो फ्रेंड एक लास्ट प्लांट की बात करती हूँ, स्नेक प्लांट, जो कि आप इसे कहीं भी रख सकते हो, ये तो कहीं भी चल जाता है, आउटडोर इंडोर। आप इसको अपने रूम में भी रखोगे तभी ये पौधा नहीं मरेगा और ये पौधा बहुत अच्छा है फ्रेंड्स। इसको डेकोरेट भी करते हैं इस प्लांट से अपने क्या कहते बेडरूम में कहीं रख सकते, आप किचन में भी रखते हो तो वहाँ पर भी ये चल जाएगा। ये हर जगह सर्वाइव कर जाता है, तो बहुत अच्छा प्लांट है स्नेक प्लांट। तो, तो फ्रेंड्स आप जो जो मैंने इन प्लांट्स के नाम बताए हैं आप इसको इजीली घर में लगा सकते हैं। ये beginners के लिए बहुत अच्छे हैं, जो नए नए गार्डनिंग स्टार्ट कर रहे हैं तो उनके लिए बहुत अच्छे प्लांट्स हैं, तो आप इन पौधों से आप अपनी स्टार्ट कर सकते हो। तो फ्रेंड्स मेरी वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर से बताना और लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलना। तो फ्रेंड्स टेक केयर, बाय।